आपको ये जानना बेहद ज़रूरी है कि GDP का असर सबसे ज़्यादा आम आदमी के जीवन में होता है। दोस्तों, अब हम जानते हैं कि GDP आखिर होती क्या है। बहुत ही सरल फॉर्म में आपको हम बताएँगे। ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी सकल घरेलू उत्पाद, जिसको आप GDP कहते हैं, किसी एक साल में देश में पैदा होने वाले सभी सामानों के और सेवाओं की कुल वैल्यू को कहते हैं। यानी कि साल भर में आपके देश ने क्या बनाया और बेचा है, उससे क्या कमाया है, वो चाहे सेवाएँ हो या फिर कोई वस्तु हो, उन सभी का योग जो वैल्यू होती है उसको GDP कहते हैं। रिसर्च और रेटिंग्स फर्म केयर रेटिंग्स के अर्थशास्त्री सुशांत हेगड़े का कहना है कि GDP ठीक वैसे ही होती है जैसे किसी छात्र की साल भर की मार्कशीट होती है। जिस तरह मार्कशीट से पता चलता है कि छात्र ने साल भर में कैसे प्रदर्शन किया है और किन विषयों में वह मजबूत या कमज़ोर रहा है, उसी तरह GDP आर्थिक गतिविधियों के स्तर को दिखाता है और इससे यह पता चलता है कि किन किन सेक्टरों की वजह से इसमें तेज़ी या फिर गिरावट आई है। इससे पता चलता है कि साल भर में अर्थव्यवस्था ने कितना अच्छा या खराब प्रदर्शन किया है। अगर GDP डेटा सुस्ती को दिखाता है तो इसका मतलब है कि देश की अर्थव्यवस्था सुस्त हो रही और देश ने इससे पिछले साल के मुकाबले पर्याप्त सामान का उत्पादन नहीं किया है और सेवा क्षेत्र में भी गिरावट रही है। भारत में सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस यानी सी एस ओ साल में चार दफ़ा GDP का आकलन करता है, यानी हर तिमाही में GDP का आकलन किया जाता है। हर साल यह सालाना GDP ग्रोथ के आंकड़े जारी करता है। माना जाता है कि भारत जैसे कम और मध्यम आमदनी वाले देश के लिए साल दर साल अधिक GDP ग्रोथ हासिल करना जरूरी है ताकि देश की बढ़ती आबादी की ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। चूँकि आबादी भी बढ़ रही है तो हमारी GDP भी बढ़नी चाहिए। GDP से एक तय अवधि में देश के आर्थिक और विकास के ग्रोथ का पता चलता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसका आकलन कैसे किया जाता है। चार अहम घटकों के जरिए GDP का आकलन किया जाता है। पहला घटक है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। यह गुड्स और सर्विसेज को खरीदने के लिए लोगों के कुल खर्च को कहते हैं। दूसरा है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, तीसरा है इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर और आखिर में नेट एक्सपोर्ट आता है। GDP का आकलन नॉमिनल और रियल टर्म में होता है। नॉमिनल टर्म्स में यह सभी वस्तुओं और सेवाओं की मौजूदा कीमतों पर वैल्यू है, जबकि बेस ईयर के संबंध में इसमें अगर महँगाई को सापेक्ष में एडजस्ट कर दिया जाता है तो इसको हम रियल GDP कहते हैं। यानी कि सामान्य तरीके से हम अगर ये समझें कि अगर GDP को कुल वस्तु और सेवाएँ जो बेची गई हैं भारत से, उनका जो कुल वैल्यू है, अगर उनमें महँगाई को भी जोड़ दिया जाता है तो वह रियल GDP कहलाती है, और अगर महँगाई नहीं जोड़ा जाता है तो उसे नॉमिनल GDP कहते हैं। GDP के डेटा को आठ सेक्टरों में इकट्ठा किया जाता है। इनमें कृषि, manufacturing, electricity, gas supply, mining, quarrying, वानिकी और मत्स्य, hotel, construction, trade, communication, financial रियल एस्टेट और इंश्योरेंस, बिज़नेस सर्विसेज़ और कम्युनिटी, सोशल और सार्वजनिक सेवाएँ शामिल हैं। अब दोस्तों सबसे खास बात हम ये करते हैं कि GDP आम आदमी के जीवन में क्यों अहम है, क्यों महत्वपूर्ण है, इसको समझना और आम आदमी के जीवन में ये किस प्रकार से असर डालती है। दोस्तों हमने शुरुआत में आपको बताया कि GDP का सबसे बड़ा असर आम आदमी पर ही पड़ता है। आम जनता के लिए यह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह सरकार और लोगों के फैसले करने का एक अहम फैक्टर साबित होता है। अगर GDP बढ़ रही है तो इसका मतलब यह है कि देश आर्थिक गतिविधियों के संदर्भ में अच्छा काम कर रहा है और सरकारी नीतियाँ ज़मीनी स्तर पर प्रभावी साबित हो रही हैं और देश सही दिशा में जा रहा है। अगर GDP सही नहीं है तो देश सीधी सी बात है, गलत दिशा में जा रहा है और जो सरकारी नीतियाँ हैं वो ज़मीनी स्तर पर लोगों को प्रभावित नहीं कर पा रही हैं, उससे लोगों को फ़ायदा नहीं हो पा रहा है। यानी कि यहाँ पर सीधे सीधे मोदी सरकार जिम्मेदार साबित होती है GDP ग्रोथ को नीचे जाने के लिए। अगर GDP सुस्त हो रही है या निगेटिव दायरे में जा रही है तो इसका मतलब है कि सरकार को अपनी नीतियों पर काम करने की ज़रूरत है ताकि अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने में मदद की जा सके। सरकार के अलावा कारोबारी, स्टॉक मार्केट इन्वेस्टर और अलग-अलग नीति निर्धारक GDP डेटा का इस्तेमाल सही फैसले करने में तय करते हैं। जब अर्थव्यवस्था अच्छा प्रदर्शन करती है तो कारोबारी और ज़्यादा पैसा निवेश करते हैं और उत्पादन को बढ़ाते हैं क्योंकि भविष्य को लेकर वे आशावादी होते हैं। लेकिन जब GDP के आंकड़े कमज़ोर होते हैं तो हर कोई अपने पैसे बचाने में लग जाता है। लोग कम पैसा खर्च करते हैं और कम निवेश करते हैं, इससे आर्थिक ग्रोथ और सुस्त हो जाती है। ऐसे में सरकार से ज़्यादा पैसे खर्च करने की उम्मीद की जाती है। सरकार कारोबार और लोगों को अलग-अलग स्कीमों के ज़रिए ज़्यादा पैसा देती है ताकि वो इसके बदले में पैसे खर्च करें और इस तरह से आर्थिक ग्रोथ को बढ़ावा मिल सके। इस तरह से नीति निर्धारक GDP डेटा का इस्तेमाल अर्थव्यवस्था की मदद के लिए नीतियाँ बनाने में करते हैं। भविष्य की योजनाएँ बनाने के लिए इसे एक पैमाने के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है।